नगर्ण के स्टेडियम में आमंत्रण श्टेट महला केर्केट पर्द युक्ता का सुभारम उत्तपदे सरकार के पूर्प कैवरेट मंधी दोरा किया गया आए आपको भी दिखाते है बतादी की जिला खेल कार्याले अब मैनपुरी क्रिकेट एसोसीशन के तत्वधान में नगर के पंडित जवालाल नहरू स्टेडियम मैदान पर पहला मंत्राड इस्टेट महिला क्रिकेट प्रतियुकता काईजन किया जा रहा है इस क्रिकेट प्रतियुकता में प्रतियुकता में प्रतियुकता में प्रतियुकता में प्रतियुकता 10 मार्च से शुरू होकर 17 मार्च तक लगातार जारी रहेगी प्रतियोकता का सुबारम उत्ता प्रदेश सरकार के पूर्प कैबिनेट मंत्री पर्तमान में भोकाउं पिरांसहासे बिदाई पंडित राम नरे सकनी खोती और उत्ता प्रदेश पैक स्पेड के चेयरमेन प्रेम सिंग सा के दोरा क्या गया है प्रतियुक्ता सुबारम के पहले दिन दो मैश कराए गए जिसमें पहला मैश लकनो और आगरा महिला करके टीमों के बीच हुआ दूसरा मैश प्रियागराज और गाजियाबाद महिला करके टीमों के बीच संपन कराए गया प्रतियुक्ता में प्रतम पुरुषकार 21,000 रुपए और देतिय पुरुषकार 11,000 रुपए देतिय पुरुषकार 5,000 रुपए रखा गया है प्रतियुक्ता का समापन 17 मार्च के दिन किया जाएगा प्रतिय एक दिन दो मैचों को संपन कराए जाएगा प्रतियुकता के बारे में जानकारी देते हुए मैनपुरी क्रिकेट एसोसियेशन के सचे बोर्ट जिला के लाधकारी सुनील कुमार नेयर ने क्या कुछ पताया आप जरा एह भी सुनिये लीग कम नॉकाउट आधार पे दस्टीमों के अंतरकत प्रतियुकता को आईजित किया जाता है जो कि साथ दिनों के अंतर किया जाता है तो इसके लिए हम लोग ने एक बैठकी जिला क्रिकेट संग के द्वारत साथ में और यहां के जो भी संब्रांद व्यक्ति गणवान व् प्रेखा बताया गया तो उन सभी ने कहा कि जब यह प्रतियुक्ता है जित की जारी तो और बहतर तरीके से और अच्छे लेविल पर करते हैं तो उसमें फिर इस प्रतियुक्ता को कलर ड्रेस में वाइट बॉल से करने के लिए प्रयास किया गया जिसका स्पांसर्शिप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो एक शांदार आयोजन किया जा रहा है जिसमें आज पहला उद्गाटन मुकावला लखनाव और आग्रा के बीच में खेला जा रहा है